जी हाँ गाइज, अगर आपके यूट्यूब चैनल पे रीयूज कंटेंट आ गया है और उसके बाद अगर आप अपने चैनल को चौदह दिन से पहले पहले मोनेटाइज करना चाहते हैं, बिल्कुल 14 डेज लगेंगे, मतलब चौदह दिन लगेंगे और आपका यूट्यूब चैनल मोनेटाइज हो जाएगा। तो आपको बस कुछ ट्रिक्स अपनाने हैं, कुछ ट्रिक्स को फॉलो करना है, यूट्यूब क्या कहता है उसको समझना है और जो ट्रिक मैं बतलाऊंगा उसको फॉलो करो और उसके बाद आपका यूट्यूब चैनल चौदह दिन से पहले मोनेटाइज हो जाएगा। मैं इस वीडियो में सारा कुछ बात करूंगा प्रूफ के साथ, ऐसे ऐसे हवा हवाई में कोई बात नहीं करूंगा। जैसा कि आप चैनल देख सकते हैं जो साइड में आपको शो हो रहा है, इस यूट्यूब चैनल पे भी रीयूज कंटेंट आ गया था। पहले इन्होंने री अप्लाई करा, चैनल हो गया डीमोनेटाइज, वहां पर भी एक्सेप्टेड नहीं हुआ चैनल, चैनल को फिर से डीमोनेटाइज कर दिया रीयूज कंटेंट के तहत, चैनल मोनेटाइज नहीं किया गया। फिर जब यह मुझसे कॉन्टेक्ट किए, जो चैनल के ऑनर हैं मुझसे कॉन्टेक्ट किया, इनके लिए अपील वीडियो के लिए जो मटेरियल्स थे मैंने उनसे खुद मंगवाए और उसके बाद एडिटिंग मैंने करी है इस अपील वीडियो को और अपलोड भी मैंने करा है। चैनल का एक्सेस लिया, उसके बाद मैंने चैनल पे जो है जो भी अपील वीडियो बनाने का प्रोसेस है, अपील वीडियो बनाने के बाद सबमिट किया। आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन के ऊपर वो अंडर रिव्यू में चला गया, अंडर रिव्यू में चला गया और उसके बाद जो है यूट्यूब चैनल यूट्यूब ने मोनेटाइज कर दिया चौदह दिन से पहले पहले। आप ये समझ लीजिए तीन से चार दिन लगे हैं और चैनल जो है इजीली मोनेटाइज हो गया है। अगर आप भी यह प्रोसेस अपनाना चाहते हैं तो यह वीडियो आप ध्यान से देखिएगा। दोस्तों, आपका अपील वीडियो तभी एक्सेप्ट किया जाएगा जब आप प्रॉपर तरीके से अपील वीडियो को बनाओगे। अपील वीडियो बनाने का प्रोसेस आपको पता होना चाहिए। सबसे इंपॉर्टेंट, लोग क्या करते हैं, फटाफट कैमरा ओपन करते हैं, जो मर्जी बोल देते हैं, अपील वीडियो अपलोड कर देते हैं और होता यह है कि उनकी अपील वीडियो रिजेक्ट हो जाती है। आपको अपनी अपील वीडियो को रिजेक्ट नहीं करवाना है, अपने चैनल को मोनेटाइज करवाना है और मोनेटाइज तभी होगा जब अपील वीडियो आप यूट्यूब के तरीके से बनाओगे और कुछ ट्रिक्स लगाओ भाई, जैसे कि मैं बता रहा हूँ उसको फॉलो करो। सबसे पहले आपको जानना पड़ेगा कि अपील वीडियो क्या होती है, कैसे बनाया जाता है, तो इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। आप लोगों से एक ही रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को लाइक करके चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट किए हैं तो सब्सक्राइब भी जरूर से कर दीजिएगा, क्योंकि यह वीडियो आपके चैनल को मोनेटाइज करवाने वाला है। तो अब मैं अपने पीसी स्क्रीन पे आ गया हूँ। यह चीज़ें आपको मैं मोबाइल में भी दिखला सकता था, बट मेरे पास जो है इस समय शूट जो मैं कर अपने मोबाइल से ही कर रहा हूँ। तो यहाँ पर देखेंगे एक आर्टिकल है यूट्यूब का, जहाँ पर लिख रखा है अपील बाय वीडियो। आप देख सकते हैं अपील बाय वीडियो मतलब कि if eligible to appeal by video follow this guidelines when creating your videos. जब आप अपील वीडियो बना रहे हैं तब आपको यह प्रोसेस फॉलो करना है। कौन सी प्रोसेस है भाई, तो उसके बारे में जानना पड़ेगा। तो ये देखिए यहाँ पे लिख रखा है format must be video only. आपका जो फॉर्मेट है वो सिर्फ आपका वीडियो होना चाहिए। सबसे इंपॉर्टेंट कि आपको एक अपील वीडियो बनाना है, आपको तभी बनाना है जब आप एलिजिबल होंगे, अगर नहीं है तो रीअप्लाई करो। और रीअप्लाई करने का प्रोसेस भी है, इस वीडियो में मैंने आपको बताया हुआ है, वो वीडियो के एंड तक बताऊंगा। आप बस इस वीडियो में ध्यान से समझिए कि पहले अपील वीडियो कैसे बनाते हैं। तो देखिए, if eligible to appeal by video follow this guidelines when creating your videos. आप देख सकते हैं फॉर्मेट क्या है, मस्ट बी वीडियो ओनली। आपका जो फॉर्मेट है वो सिर्फ वीडियो होना चाहिए, मतलब आपको ना तो वहाँ पे कोई एनी अपील इन्फॉर्मेशन, कोई भी इंफॉर्मेशन, कोई भी डिस्क्रिप्शन, कोई भी टैग, हैशटैग, थंबनेल्स नहीं लगाने हैं, याद रहेगा। ओके, नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों लेस देन फाइव मिनट लॉन्ग। जो वीडियो बना रहे हो आप वो पाँच मिनट से कम की होनी चाहिए, पाँच मिनट से ऊपर की वीडियो नहीं होनी चाहिए। थर्ड पॉइंट है, समझ जाइएगा, अनलिस्टेड में होना चाहिए। और फोर्थ पॉइंट है, मतलब जो अपलोड करोगे तो अनलिस्टेड में करना। कई लोग क्या करते हैं, प्राइवेट में पब्लिक में कर देते हैं, भाई नहीं करना है, आपको अनलिस्टेड में रखना है। दूसरा, uploaded to the channel you are appealing, मतलब उस चैनल पे आपको अपील क्या करना है, अपलोड करना है अपील वीडियो, उसी चैनल पे सबमिट करना है जिस चैनल पे आपको रीयूज कंटेंट मिला था, ठीक है, उसी चैनल पे करना है जिस चैनल के लिए आप क्रिएट कर रहे हैं। ऐसा ना हो कि किसी अदर चैनल पे क्रिएट कर दो, तो ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए। अब यहाँ पे है narrated in a supported language, जैसे कि या वहाँ पे आप इंग्लिश सबटाइटल्स वगैरह ऐड करेंगे जो कि ऑटो जनरेटेड नहीं होना चाहिए। तो लैंग्वेज क्या क्या है वो भी ध्यान दीजिएगा। तो जनरली हमारा लैंग्वेज है यहाँ पे हम इंग्लिश में बना सकते हैं, हिंदी में बना सकते हैं, आपके पास बंगाली ऑप्शन भी है, देखिए बंगाली बना सकते हैं, बहुत सारे ऑप्शन है। तो हमारा जो ऑप्शन है जनरली हिंदी, इंग्लिश और बंगाली, ये तीन तरह की लैंग्वेज में आपको अपील वीडियो बनाना है। तो आपको कई सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर आपको ये सारा कुछ पता होगा तभी तो आप appeal video कैसे बनाते हैं वो वाली वीडियो आपको समझ आएगी, या जो मैं बताने जा रहा हूँ उसको तभी आप समझ पाओगे। तो ये सारा कुछ ध्यान से समझ लीजिए एक बार। स्टेटस क्या है, मस्ट बी अनलिस्टेड, मतलब जो अपलोड करोगे उसको अनलिस्टेड में ही अपलोड करना है। जो वीडियो है आपको न्यू अपलोड में ही होनी चाहिए, इसे इसको ध्यान रखिएगा। आपको सिंपल देखो वही चीज़ें बताए हुए हैं यहाँ पे कि अब करना क्या है आपको वहाँ पे वी वांट टू, देखो ये क्या कह रहे हैं, व्हाट टू इंक्लूड, मतलब क्या आपको इंक्लूड करना है उसमें, क्या इंक्लूड करना चाहिए। We want to understand how you create your content. YouTube आपके चैनल पे कभी कभी आप ये सोचते हैं कि सारा कंटेंट मेरा खुद का है, मैंने खुद ही क्रिएट करा है, इसके बाद भी जो है मेरे चैनल पे रीयूज कंटेंट आ गया। भाई कई बार ना यूट्यूब को समझ नहीं आता कि आप कंटेंट कैसे क्रिएट करते हो। जैसे क्लिक रखा है we want to understand how you create your content, आप अपने कंटेंट को कैसे क्रिएट कर रहे हो ये मुझे समझाइए, मैं ये समझना चाहता हूँ। जो बिहाइंड द सीन है या फिर जो भी आपका वीडियो क्रिएट करने का प्रोसेस है वो सारा कुछ आपको क्या करना है इस अपील वीडियो में इंक्लूड कर देना चाहिए कि कैसे आप शूट करते हो, क्या प्रोसेस है। इसमें देखिए चार पॉइंट है, समझने वाला है, नहीं समझोगे तो जाओ भाई रीयूज कंटेंट है, परेशान होते रहो। अपील वीडियो बनाओ, चैनल मोनेटाइज करना है तो समझना पड़ेगा, थोड़ा सा बोर होना पड़ेगा। मुझे पता है यह वीडियो आपको बोर कर सकता है क्योंकि इसमें मैं समझा रहा हूँ और समझाने वाली चीज़ें इंसान को बोर लगता ही लगता है, तो आपकी मर्जी है भाई, आप स्किप कर रहे हो तो आप अभी छोड़ के जा सकते हो, कोई इशू नहीं है। दूसरा है include the URL of your channel the first thirty second of your video. जो आपकी अपील वीडियो है उसके फर्स्ट थर्टी सेकेंड में आपको अपने चैनल का यूआरएल शो करना है। चैनल का यूआरएल मतलब चैनल का लिंक। चार पॉइंट में सबसे इंपॉर्टेंट है फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ, ध्यान रखिएगा।
टू जो है मतलब सिंपल है, प्रोग्राम पॉलिसी को फॉलो करना चाहिए, उसके बारे में बताया है। फर्स्ट क्या है कि इंक्लूड द यूआरएल, आपको समझ आ गया कि थर्टी सेकेंड से पहले पहले आपको वो इंक्लूड कर देना है। थर्ड है, सेकेंड का बतला दीजिए कि जो उसका पॉलिसी है मोनेटाइजेशन का, उसको फॉलो करना चाहिए, उसके गाइडलाइंस के कई सारे गाइडलाइंस है, कई सारे पॉलिसीज है, उसको सभी को फॉलो करना चाहिए आपका चैनल। थर्ड है focus on the channel as a whole, not just individual videos that meet our guidelines. बहुत सारे वीडियोस आपके चैनल पे होगी तो आपको अपने चैनल की मैक्सिमम वीडियोस के बारे में एक्सप्लेन करना है, कैसे आपने क्रिएट करा है, प्ले करके दिखलाना है, वो सारा कुछ एक्सप्लेन मैं कर दूंगा आपको वीडियो के एंड तक कि कैसे अपनी वीडियो बनाना है। तो ये आपको थर्ड पॉइंट समझ आ गया। फोर्थ है provide visual examples of how your create, how your content was created, मतलब कंटेंट आप कैसे क्रिएट कर रहे हो, वीडियो कैसे क्रिएट कर रहे हो, उसमें कुछ विजुअल एग्जाम्पल्स भी दिखलाइए। So how you edited और फिल्म द कंटेंट, अब आपको यह भी शो करना है कि कैसे आप एडिट करते हो, किस तरीके से आप फिल्म करते हो, किस तरीके से कंटेंट को क्रिएट करते हो, वो सारा कुछ भाई अपील वीडियो में आपको शो कर देना है। सो योरसेल्फ, अब कई लोगों के मन में यह भी डाउट होता है कि भाई अपील वीडियो में मैं खुद बनाऊं या फिर अपना वॉइस ओवर करके बनाऊं, फेस के बनाऊं या वॉइस ओवर बनाऊं। तो मैं आपके डाउट्स क्लियर कर दूं यहाँ पे। Show yourself in the video और प्रोवाइडेड अ वॉइस ओवर, आप अपने आप को वीडियो में शो करो या तो आप चाहो तो वॉइस ओवर भी कर सकते हो। सेकेंड है इसमें show how your content was filmed, किस तरीके से आप अपने कंटेंट को फिल्म करते हो, ठीक है, शो करते हो, क्रिएट करते हो। Show how your content was edited, किस तरीके से आपका कंटेंट एडिट किया जाता है। दोस्तों ये सारा कुछ प्रोसेस था। आपको सिंपल करना क्या है, अपने यूट्यूब चैनल पे जब जाओगे तो स्टार्ट अपील का ऑप्शन दिखेगा, वहां पे जब क्लिक करोगे तो उसके बाद वीडियो लिंक पेस्ट करने का एक ऑप्शन आता है, उस पर जब क्लिक करोगे वहां पे जो अनलिस्टेड में अपलोड करना है उस वीडियो का लिंक यहाँ पे पेस्ट करके सबमिट करना है, तो आपका भी कुछ इस तरीके से रिव्यू में जाएगा और आपका यूट्यूब चैनल जो है यूट्यूब पॉलिसी को फॉलो करता होगा और आपके कंटेंट सही होंगे। मतलब यूट्यूब की मिस्टेक होगी, आपकी कोई मिस्टेक नहीं है, यूट्यूब को समझने में मिस्टेक हो गई कि कंटेंट कैसे क्रिएट किया जाता है, तो उसको एक्सप्लेन कर दोगे आप, उसको समझ आ जाएगा। और जो प्रोसेस बतलाया है उस प्रोसेस से फॉलो करके अगर वीडियो सबमिट करते हो अपील वीडियो, तो आपका भी चैनल ईजिली मोनेटाइज हो जाएगा। दोस्तों यह प्रोसेस था अपील वीडियो बनाने का कि कैसे बनाना है। दूसरा, अब आप कहोगे भाई आपने तो बताया ही नहीं कि अपील वीडियो की कैसे शूट करे, कैसे एडिट करे, क्या प्रोसेस है। तो आपको एक डेमो वीडियो चाहिए होगा, उस डेमो वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। साथ ही साथ इस वाले वीडियो पे क्लिक करो और अपील वीडियो बनाना सीख लो। अगर आपके चैनल पे अपील वीडियो का कोई ऑप्शन नहीं आ रहा या फिर जा चुका है या फिर आप नहीं करना चाहते तो आप री अप्लाई कर सकते हैं। उसके लिए वीडियो का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, जाकर जरूर चेकआउट कर लेना। आपका यूट्यूब चैनल हंड्रेड परसेंट मोनेटाइज हो जाएगा, ये मेरी गारंटी है, क्योंकि जो प्रोसेस मैं बतलाऊंगा उसकी वजह से आपका चैनल मोनेटाइज हो जाएगा। बहुत सारे चैनल मोनेटाइज हो रहे हैं तो आपका भी हो जाएगा। तो मिलते हैं इस वाले वीडियो में।